देखो, ये है puffer fish नाम की मछली का छोटा सा बच्चा। इसको पानी से बाहर निकालने पर ये अपने शरीर को गुब्बारे की तरह फुलाना शुरू कर देती है, जिससे इसकी बॉडी में बने ये छोटे छोटे कांटे आपके हाथ में लग जाएं और इसे आप पानी में दोबारा से छोड़ दो। जवान होने पर इसके छोटे छोटे कांटे देखो कितने ज्यादा बड़े बड़े हो जाते हैं और इसके ये इतने खतरनाक कांटे देखकर कोई भी शिकारी इसके आसपास नहीं आता। सबसे मजे की बात, अगर हम puffer fish के इस बच्चे को दोबारा से पानी में छोड़ दें तो ये कुछ ही सेकंड में नॉर्मल होकर एक भोली भाली मछली की तरह तैरने लगती है।